नमो नमः छात्रों, aas vidyalaya से मैं निधि श्रीवास्तव एक बार फिर से Sanskrit की इस कक्षा में UP Board के कक्षा दसवीं के छात्रों का स्वागत करती हूँ। छात्रों, पूर्व की कक्षाओं में हमने आपको गीतामृतम् अर्थात गीता का अमृत के विषय पर चर्चा की है और हमने आपको बताया कि गीतामृतम् अध्याय जो है वो श्रीमद् भगवत गीता के से उद्धृत है और इसको महर्षि वेदव्यास द्वारा रचित अनुपम ग्रंथ महाभारत के 700 श्लोकों का संकलन है इसमें। छात्रों, आप सबको ये मालूम है कि गीता में श्री कृष्ण ने अर्जुन को निष्काम कर्म करने का उपदेश दिया है और प्रधानतया ग्रंथ का प्रतिपाद्य विषय भी कर्म करना ही माना गया है। समस्त उपनिषदों की सारभूत गीता जो है वो भारतीय दर्शन की अमूल्य धरोहर है, निधि है और भगवान के गुणों का प्रभाव और मर्मों का वर्णन जिस प्रकार गीता में किया गया है उतना सुंदर वर्णन किसी और ग्रंथ में नहीं किया गया है। छात्रों, इस प्रकार अन्य ग्रंथों में के भांति गीता में केवल उपदेश ही दिए गए हैं और एक भी उपदेश सदुपदेश से कम नहीं है या रहित नहीं है। यहाँ पर भारत के आध्यात्मिक ग्रंथों की यह परिणति भी माना गया है। इसलिए वेदव्यास जी ने गीता के विषय में कहा भी है कि गीता सुगीता कर्तव्या किमन्य शास्त्र विस्तरो, यानी गीता को गाने से, गीता का अभ्यास करने से, मनन करने से और चिंतन करने से कोई दूसरा और कोई काम नहीं होना चाहिए, क्योंकि गीता के सिवाय कोई दूसरा शास्त्र गाने योग्य और चिंतन मनन करने योग्य नहीं। तो छात्रों, आइए अब आज के इस अंश में महर्षि वेदव्यास द्वारा रचित या ग्रंथ जो है गीतामृतम् जो पाठ है उसमें क्या बताया जा रहा है उसको जानने के लिए आइए हम लोग देखते हैं क्लास टेन Sanskrit षष्ठा पाठा गीतामृतम् का चतुर्था भाग। प्रस्तुत पाठ में भी श्लोकों का अन्वय और Hindi भाषा में संदर्भ सहित व्याख्या के साथ साथ विशेष पर हमने प्रकाश डाला। नौ छात्रों, श्लोक नंबर सिक्स।
श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परा संयतेन्द्रिया। ज्ञानम लब्ध्वा पराम शांतिम चिरेणाधिगच्छति। फिर से सुनिए ध्यान से। श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परा संयतेन्द्रिया। संयतेन्द्रिया। ज्ञानम लब्ध्वा पराम शांतिम चिरेणाधिगच्छति। नौ श्लोक का अन्वय। अन्वय करने के लिए वही सूत्र है, कर्ता कर्म क्रिया और इनके विशेषण को अन्य विभक्तियों के साथ एक पंक्ति में नियोजन करना। तो अन्वय देखिए, श्रद्धावान तत्परः संयतेन्द्रिया ज्ञानम लभते। ज्ञानम लब्ध्वा अचिरेण पराम शांति अधिगच्छति। नौ छात्रों, श्लोक का सरलार्थ करने से पहले हमको संदर्भ करना होता है और संदर्भ में प्रस्तुत श्लोक जो है वो श्रीमद् भगवत गीता नामक ग्रंथ से संग्रहित होकर हमारी पाठ्य पुस्तक Sanskrit साहित्य के पद्य पीयूषम के षष्ठा पाठा गीतामृतम से लिया गया है। और इस अवतरण में श्री कृष्ण ज्ञान के पात्र का और ज्ञान से परम शांति की प्राप्ति का अर्जुन को उपदेश दे रहे हैं। यानी ज्ञान के पात्र के, यानी ज्ञान का पात्र होना और ज्ञान प्राप्त होने के बाद जो हमको परम शांति मिलती है उसके बारे में श्री कृष्ण जी अर्जुन को उपदेश दे रहे हैं। तो देखिए छात्रों, श्रद्धावान तत्परा यानी श्रद्धावान यानी श्रद्धा वाला जो व्यक्ति होता है वो तत्परा यानी ज्ञान प्राप्त करने में तत्पर होता है, यानी प्रयत्नशील होता है या लगा हुआ होता है, ऐसा भी आप बोल सकते हो। तत्परा यानी लगा रहना या प्रयत्नशील रहना। तो इसलिए वो क्या कह रहे हैं, श्रद्धावान तत्परा यानी श्रद्धा वाला व्यक्ति जो होता है ज्ञान प्राप्त करने में प्रयत्नशील होता है। और संयतेन्द्रिय ज्ञानम लभते, और संयतेन्द्रिय यानी इंद्रियों को वश में रखने वाला भी पुरुष जो होता है वो ज्ञानम लभते यानी ज्ञान को प्राप्त करता है। तो क्या बोल रहे हैं कि श्रद्धावान वाला, श्रद्धा वाला जो व्यक्ति होता है वो ज्ञान प्राप्त करने के लिए प्रयत्नशील रहता है, और जो व्यक्ति इंद्रियों को वश में करता है या वश में रखने वाला होता पुरुष है वो भी ज्ञान को प्राप्त करता है। ज्ञानम लब्ध्वा आचिरेण पराम शांतिम अधिगच्छति। ज्ञानम लब्ध्वा यानी ज्ञान को प्राप्त करके, लब्ध्वा यानी प्राप्त करना, तो ज्ञान को प्राप्त करके आचिरेण यानी शीघ्र ही, जल्दी ही, पराम शांति यानी परम शांति को अधिगच्छति यानी प्राप्त कर लेता है। तो ज्ञान को प्राप्त करके मनुष्य क्या करता है, जल्दी ही परम शांति को प्राप्त कर लेता है।
नौ व्याख्या देखिए छात्रों, कवि कहते हैं कि श्री कृष्ण जी कहते हैं कि श्रद्धावान मनुष्य जो होता है वो ज्ञान प्राप्त करने में प्रयत्नशील रहता है और इंद्रियों को वश में रखने वाला पुरुष भी ज्ञान प्राप्त करता है और ज्ञान प्राप्त करके ही मनुष्य शीघ्र ही परम शांति को प्राप्त कर लेता है। नौ विशेष देखिए, संयतेन्द्रिय में बहुव्रीहि समास है, संयतानि इंद्रियाणि यस्य सह बहुव्रीहि समास। श्रद्धावान में श्रद् प्लस धा धातु और मतु प्रत्यय, यानी वान आ रहा है इसलिए मतु प्रत्यय, तो श्रत उपसर्ग है, धा धातु और मतु प्रत्यय। लभते में लब धातु लट लकार आत्मनेपदम प्रथम पुरुष एक वचनम। लब्धुआ में फिर क्त्वा प्रत्यय, लभ प्लस क्त्वा प्रत्यय। और अचिरेण नहीं है तत्पुरुष समास है, न चिरेण। अधिगच्छति में अधि उपसर्ग है प्लस गम धातु प्लस लट लकार प्लस प्रथम पुरुष एक वचन। ठीक है, नौ श्लोक नंबर सात। अगश्चा अज्ञश्चा श्रद्धानश्च संशयात्मा विनश्यति, नायम लोको अस्ति न परो न सुखम संशयात्मना। फिर से सुन लीजिए, थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत है। अज्ञश्चा श्रद्धना श्रद्धानश्च संशयात्मा विनश्यति, नायम लोको अस्ति न परो न सुखम संशयात्मा। नौ छात्रों, श्लोक का अन्वय करने के लिए हमको फॉर्मूला वही है कि कर्ता प्लस कर्म प्लस क्रिया और इनके विशेषण को अन्य विभक्तियों के साथ एक पंक्ति में नियोजन करना ही अन्वय है। नौ अन्वय देखिए इसका। अज्ञा अश्रद्धाना च संशयात्मा विनश्यति, संशयात्मना अयम लोकः न अस्ति, परलोका न अस्ति, सुखम न अस्ति। ठीक है, तो यहाँ पर संदर्भ देखिए प्रस्तुत श्लोक का। प्रस्तुत श्लोक श्रीमद् भगवद गीता नामक ग्रंथ से संग्रहित होकर हमारी पाठ्य पुस्तक Sanskrit साहित्य के पद्य पीयूषम के षष्ठा पाठा गीतामृतम से लिया गया है। और इस अवतरण में श्रद्धा रहित संशय युक्त अज्ञानी की दुर्गति का उपदेश श्री कृष्ण जी अर्जुन को दे रहे हैं। यानी जो संशय युक्त डाउट वाला जो होता है और वो अज्ञानी जो होता है उसकी क्या दुर्गति इस संसार में होती है उसके बारे में यहाँ पर श्री कृष्ण जी अर्जुन को दे रहे हैं।
अज्ञा अश्रद्धानः, अज्ञा यानी ज्ञानहीन, यानी जिसके पास ज्ञान नहीं है, और अश्रद्धाना यानी श्रद्धा न रखने वाला, और चा यानी और संशयात्मा विनश्यति, संशयात्मा यानी संशय से युक्त मन वाला, विनश्यति यानी पुरुष नष्ट हो जाता है। तो क्या कह रहे हैं कि अज्ञा अश्रद्धाना च संशयात्मा विनश्यति, यानी जो अज्ञानी होता है, जो ज्ञानहीन होता है, और जो श्रद्धा न रखने वाला पुरुष होता है, और जो संशय से युक्त मन वाला पुरुष होता है, तो वह पुरुष नष्ट हो जाता है। संशयात्मा अयम लोकः न अस्ति। संशयात्मा यानी संशय में पड़े हुए मनुष्य का अयम लोका यानी यह लोक न अस्ति यानी नहीं है। परलोका न अस्ति, परलोक भी नहीं है, परलोक यानी दूसरा लोक, दूसरा लोक भी नहीं है। और सुखम नास्ति यानी सुख भी नहीं है। ठीक है, तो वो क्या कह रहे हैं कि जो संशय में पड़ा हुआ मनुष्य होता है तो उसका ना तो यह लोक है, ना परलोक है, और ना ही उसके पास सुख है, यानी सुख भी उसका नहीं है। ठीक है, तो नाउ ध्यान से सुन लीजिए। कवि कहते हैं कि श्री कृष्ण जी कहते हैं अर्जुन को कि ज्ञानहीन यानी जिसके पास ज्ञान नहीं है, बुद्धि नहीं है, और जो व्यक्ति श्रद्धा न रखने वाला होता है और जो संशय से युक्त मन वाला होता है, वह पुरुष नष्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि संशय में पड़े हुए मनुष्य का ना तो यह लोक होता है, ना परलोक होता है, और ना ही उसके लिए सुख होती है। ठीक है, सुख होता है। ठीक है, समझ में आया छात्रों आपको? नौ विशेष देखिए, आज्ञा में नहीं है तत्पुरुष समास है, न जाना तीति, नहीं है तत्पुरुष समास। श्रद्धाना में शानच प्रत्यय हो रहा है, श्रद्ध प्लस धा प्लस शानच प्रत्यय। अश्रद्धाना में फिर नहीं तत्पुरुष समास है, न श्रद्धाना। संशयात्मा में बहुव्रीहि समास हो रहा है, संशय आत्मा यस्य सा बहुव्रीहि समासा। ठीक है छात्रों, इसी के साथ यह अंश यहाँ पर समाप्त होता है। आज के इस अंश में छात्रों आपने दो श्लोक पढ़ा। पहले श्लोक में आपने पढ़ा कि श्रद्धावान ज्ञान प्राप्त करने में प्रयत्नशील मनुष्य और इंद्रियों को वश में रखने वाला मुनि पुरुष जो होता है, जो ज्ञान प्राप्त करता है, वह ज्ञान प्राप्त करने के बाद परम शांति का अनुभव करता है। और दूसरे श्लोक में आपने छात्रों पढ़ा कि जो अश्रद्धान होते हैं, यानी जो अज्ञानी होते हैं और जो श्रद्धा न रखने वाले पुरुष होते हैं और जो संशय में पड़े हुए मनुष्य होते हैं, संशय युक्त मन वाले होते हैं, वो पुरुष नष्ट हो जाते हैं, क्योंकि संशय में पड़े हुए मनुष्य का तो ना यह लोक में जगह है, ना परलोक में जगह है और ना ही उसके पास सुख है। ठीक है छात्रों, तो इसलिए संशय में हमें नहीं पड़ना चाहिए और हमें ज्ञानहीन भी नहीं होना चाहिए। ठीक है छात्रों, इसी के साथ यह अंश यहाँ पर समाप्त होता है। आज के इस अंश में आपको कोई भी डाउट है तो आप aas vidyalaya के ऐप्स को लाइक करके क्वेरी में जाकर अपना डाउट पूछ सकते हैं। मैं आपका जवाब जल्द से जल्द दूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद छात्रों, नमो नमः।